Hi, this is Neha and I welcome you all to this class, जिसमें आज हम class 11 psychology के chapter number 2 methodsofenquiryinpsychology, जो कि एक स्टैट्स बेस्ड चैप्टर है और रिसर्च बेस्ड चैप्टर भी है, दोनों ही चीज़ें यहाँ पर आती हैं, उसमें एक न्यू टॉपिक को डिस्कस करेंगे which is correlational research. हम डिफरेंट रिसर्चेस के बारे में पढ़ रहे हैं, डिफरेंट मेथड्स के बारे में पढ़ रहे हैं, तो ये जो टर्म है correlational research, इसमें एक इंपॉर्टेंट की टर्म आती है जिसे हम कहते हैं correlation. उसको आज के इस वीडियो में हम समझेंगे, क्योंकि correlational research एग्जैक्टली correlation के ही बारे में है। correlation एक स्टैटिस्टिकल मेजर होता है जिसको हम इस पूरी रिसर्च में यूज करते हैं। तो मेजर जो वर्क हम रिसर्च में करते हैं वो correlation फाइंड आउट करने का करते हैं। तो आज का वीडियो जो है हमारा वो बेस्ड होगा correlation पर, और जब आप correlation को अच्छे से समझ जाएंगे, आगे भी आप जब भी psychology में स्टैट्स को पढ़ेंगे ये हमेशा आपके सामने आएगा, तो इसको अच्छे से समझना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए correlation के साथ आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। शुरू करते हैं आज का टॉपिक, और मैं बोर्ड पर लिख देती हूँ जो टॉपिक आज हम स्टडी करने वाले हैं, that is correlation. आप नोटिस कर सकते हैं कि यहाँ पे मैंने correlation में डबल आर यूज किया है। ये भी एक बहुत ध्यान रखने वाली बात है, छोटी सी बात है, कई बार बच्चे इसे correlation कर देते हैं, which is not right. This correct spelling of correlation includes double R. Anyway, now we are starting with the correlation. हमने जैसे अभी अभी आपको बताया कि correlation एक स्टैटिस्टिकल मेजर होता है जो कि दो वेरिएबल्स के बीच ऑब्जर्व किया जाता है। correlation जैसा कि नाम से क्लियर है, correlation का मतलब हो गया किसी दो चीजों के बीच रिलेशन। अब ये दो चीजें क्या होंगी एग्जैक्टली जो मैं वर्ड कहना चाह रही हूँ, between V one and V two. V one is variable one and V two is variable two. हम इसे लिख लेते हैं, थोड़ा आपको अच्छा लगेगा और याद भी रहेगा। वेरिएबल 1 एंड वेरिएबल 2। किसी भी सिनेरियो में मिनिमम दो हमारे पास वेरिएबल जरूर होंगे, क्योंकि जब हम correlation की बात करें तो वो अकेले में तो हो नहीं सकता, इसीलिए जाहिर सी बात है कि एक से ज्यादा ही वेरिएबल्स वहां पर होंगे। तो correlation बेसिकली दो वेरिएबल्स के बीच का एक रिलेशनशिप होता है जो हमें ये बताता है कि किसी एक वेरिएबल में अगर हम चेंजेस कर रहे हैं तो दूसरे वेरिएबल में उसका क्या इफेक्ट आ रहा है। उनके इफेक्ट्स को स्टडी किया जाता है correlation के थ्रू, और ये देखा जाता है कि एक वेरिएबल में चेंज होने पर दूसरे वेरिएबल में किस तरह के का चेंज आ रहा है, और अगर वो पॉजिटिव है, अगर वो एक डायरेक्शन में बढ़ रहा है तो वो पॉजिटिव होगा, अगर वो अपोजिट डायरेक्शन में बढ़ रहा है तो वो नेगेटिव होगा, और अगर दोनों वेरिएबल आपस में एक दूसरे पर कोई इंपैक्ट नहीं डालते तो वहां पर जीरो या न्यूट्रल correlation हो जाता है। तो जब हम बात करते हैं कि यहाँ पे दो वेरिएबल्स के बीच हम रिलेशनशिप फाइंड आउट करते हैं correlation में, तो ध्यान रखने वाली बात यहाँ पर यह भी हो जाती है कि वो एक न्यूमेरिकल वैल्यू होती है। correlation जब हम दो वेरिएबल्स के बीच फाइंड आउट करते हैं तो वो एक न्यूमेरिकल वैल्यू होती है जिसकी मैक्सिमम वैल्यू होती है प्लस वन और मिनिमम वैल्यू होती है माइनस वन। तो ये प्लस वन से माइनस वन के बीच या माइनस वन से प्लस वन के बीच रेंज करता है। जब हमारा correlation न्यूट्रल होता है तो उसकी वैल्यू जीरो होती है, जब मैक्सिमम होता है या हाईएस्ट होता है कह सकते हैं तो उसकी वैल्यू प्लस वन होती है, और जब वो लोएस्ट होता है तब उसकी वैल्यू माइनस वन होती है। इसका रिवर्स भी समझ सकते हैं। हमने दो वेरिएबल्स के बीच कोई correlation फाइंड आउट किया, अगर वो प्लस वन से कम वैल्यू आ रही है, जीरो से प्लस वन के बीच आ रही है तो वो हाईएस्ट होती है, जीरो से माइनस वन के बीच आ रही है तो वो लोएस्ट होती है। अब आपके मन में क्वेश्चन उठ रहा होगा कि वैल्यू तो आ जाती है मगर वैल्यू कैसे आती है, तो वो एक स्टैटिस्टिकल मेथड होता है प्रॉपर, जिस मेथड को आज हम स्टडी नहीं कर रहे हैं। मैं आपको पहले correlation के बारे में बता रही हूँ। तो अब तक हमने ये समझा कि correlation क्या है, दो वेरिएबल्स के बीच में एक रिलेशनशिप है। अब बात कर लेते हैं कि वेरिएबल्स क्या होते हैं। वेरिएबल्स कोई भी ऐसी सिचुएशन, कोई भी ऐसा फिनोमिना हो सकता है हमारे अराउंड, या कोई भी ऐसी कैरेक्टरिस्टिक हो सकती है जिसमें चेंज हो सकता है। हम एक वेरिएबल लेते हैं हीट। मान लीजिए हमने टेम्परेचर राइज एक वेरिएबल लिया, टेम्परेचर के इंक्रीज होने पर हमारा फटीग जो है वो इंक्रीज हो सकता है जब हम पर टेम्परेचर हम पर इफेक्ट कर रहा है। ओके, जब टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है तो, तो फटीग भी जो है वो इंक्रीज हो रहा है, बढ़ रहा है। तो इसके इंक्रीज होने पर फटीग भी इंक्रीज हो रहा है, दोनों बढ़ रहे हैं। एक वेरिएबल के इंक्रीज होने पर दूसरा वेरिएबल भी बढ़ रहा है, तो यहाँ पे कौन सा correlation हो जाएगा, यहाँ पे पॉजिटिव correlation है। ये हम नॉर्मल देख रहे हैं बिना कोई कैलकुलेशन किए। हम सिंपली भी दो वेरिएबल्स के बीच में correlation देख सकते हैं। ऑल्दो ये स्टैटिस्टिकल मेजर जरूर होता है, लेकिन हम जनरली भी इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो ये आप अपने आसपास की चीज़ों में भी, सिचुएशंस में भी देख सकते हैं। जैसे हम ये अगर कहें कि अगर किसी पर्सन की बॉडी में ग्लूकोज की जो क्वांटिटी है वो जो बढ़ने या घटने की बात बाद में करेंगे, उसके हिसाब से अगर हम देखें तो पर्सन का जो स्टेमिना है या एनर्जी लिख लेते हैं, मेरे ख्याल से एनर्जी वर्ड ज़्यादा अच्छा रहेगा। एनर्जी जो है, अगर किसी पर्सन की बॉडी में ग्लूकोज का इंटेक सफिशिएंट से इनफ होगा, ज़्यादा होगा, तो उसकी एनर्जी भी इंक्रीज होगी। ओके, अगर इसका रिवर्स करें, अगर किसी की बॉडी में ग्लूकोज लेवल कम हो जाएगा तो उसकी एनर्जी क्या होगी, डाउन हो जाएगी। ओके, बढ़ने पर दूसरा वेरिएबल भी बढ़ रहा है और कम होने पर दूसरा वेरिएबल भी कम हो रहा है। इस केस में ये कौन सा टाइप का हमारा correlation हो रहा है, दोनों के बीच कैसा है, पॉजिटिव correlation. पॉजिटिव इसलिए है क्योंकि एक वेरिएबल के बढ़ने पर दूसरा वेरिएबल बढ़ रहा है या एक वेरिएबल के कम होने पर दूसरे वेरिएबल में भी हमें सेम डिफरेंस देखने को मिल रहा है। इस बात को ध्यान में रखिए कि कोई भी correlation डिक्रीज होने पर भी दूसरी वैल्यू डिक्रीज ही हो रही है। ओके, ऑपोजिट जाने पर नेगेटिव होगा, जिसका एग्जाम्पल मैं अभी आप लूंगी। इस तरीके से पॉजिटिव correlation के बहुत एग्जाम्पल हो सकते हैं। जैसे हम ये कहें कि मोटिवेशन, मोटिवेशन अगर इंक्रीज होता है तो अचीवमेंट में क्या फर्क आएगा। एक और ले लेते हैं चलिए आपको समझाने के लिए कि मोटिवेशन जो है, मोटिवेशन अगर आप किसी पर्सन का इंक्रीज करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है उसके अचीवमेंट में आपको इंक्रीज ही देखने को मिलेगा।
ओके, वहाँ पे आपको इंक्रीज देखने को मिलेगा। अब क्या होता है, कुछ वेरिएबल्स ऐसे होते हैं एक ही सिचुएशन के अंदर के दो वेरिएबल, ये एक सिचुएशन में दो वेरिएबल्स हमने लिए हैं, इनको अलग-अलग केसेस में नहीं लिया है। तो अब हम देखेंगे कि कुछ ऐसे सिनेरियोज जहाँ पर एक वेरिएबल के इंक्रीज होने पर दूसरा डिक्रीज होगा और एक वेरिएबल के डिक्रीज होने पर दूसरे की वैल्यू इंक्रीज होगी। जब ऐसा सीन होगा तब हम उसको बोलेंगे नेगेटिव correlation. उन दोनों के बीच कैसा correlation बनेगा, नेगेटिव correlation बनेगा। तो चलिए कुछ एग्जांपल्स हम यहाँ पे फटाफट से लिख लेते हैं। सबसे पहले एक बड़ा ही इसी में से हम एक एग्जाम्पल बना सकते हैं कि अगर हमने टेम्परेचर राइज लिया, मान लीजिए अगर हम किसी पर्सन को बहुत ज़्यादा हीट में हम एक्सपोज करा रहे हैं, मान लीजिए किसी पर्सन को बहुत ज़्यादा हीट में हम कर रहे हैं, तो उस पर्सन का जो स्टेमिना है वो धीरे धीरे क्या हो जाएगा, डिके होने लगेगा। टेम्परेचर राइज होने पर, मतलब ऑफकोर्स टेम्परेचर राइज नहीं भी लगते, हमने एरो बनाकर उसको इंक्रीज ही दिखाना चाह रहे हैं, तो टेम्परेचर इंक्रीज होने पर पर्सन का जो बॉडी का लेवल है, स्टेमिना है, ग्लूकोज लेवल है, वो क्या होगा, डाउन होने लगेगा। तो यहाँ पे एक वेरिएबल दूसरे को नेगेटिवली इंपैक्ट कर रहा है, तो यहाँ पे हम क्या कहेंगे, किस टाइप का correlation होगा, इसमें था पॉजिटिव, पॉजिटिव के तो थ्री एग्जाम्पल्स ले लिए हमने, ये हो जाएगा नेगेटिव। एक एग्जाम्पल हम और इंटरेस्टिंग ले सकते हैं यहाँ पे, जैसे अगर किसी पर्सन की जो है वो एज इंक्रीज होती है, जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है, ओके, एक टाइम के बाद जो हमारी मेमोरी भी होता है ना वो डिके होने लगता है। ये थोड़ा कंट्रोवर्शियल एग्जाम्पल हो सकता है क्योंकि एज बचपन से जब चाइल्डहुड की तरफ बढ़ती है तो एज बढ़ने पर मेमोरी इंक्रीज होती है, तो वहाँ पर पॉजिटिव correlation होता है, ये भी समझिएगा। और एक सर्टेन एज के बाद जब एज बढ़ और ज़्यादा बढ़ती है तो मेमोरी में धीरे धीरे डिके होने लगता है। तो इस केस में हम दोनों चीज़ें ले सकते हैं। फिलहाल इसको मैं एक कंट्रोवर्शियल एग्जाम्पल समझ के छोड़ दे रही हूँ, पर हाँ इंटरेस्टिंग है, आपको समझना चाहिए कि कैसे एज और मेमोरी का रिलेशनशिप हो सकता है, कि एज इंक्रीज होने पर एक सर्टेन टाइम तक मेमोरी भी इंक्रीज होती है, तब रिलेशनशिप पॉजिटिव रहता है। कहते हैं ना कि बच्चा थोड़ा बढ़ेगा तो और अच्छे से चीज़ों को समझ पाएगा, और फिर जब उम्र बढ़ हमारी और बढ़ती है लेकिन हमारी मेमोरी जो है वो डिके होने लगती है, तो वहाँ पर नेगेटिव कोरिलेशनशिप हो जाता है। तो इस तरीके से हम ये एग्जाम्पल ले सकते हैं। जीरो कोरिलेशनशिप कब होता है, जब दोनों वेरिएबल्स का आपस में कोई लेना देना नहीं होता, मतलब एक के कुछ भी होने से, जैसे रेन हो रही है, ओके, मान लेते एग्जाम्पल ले लेते हैं कि रेन हो रही है, it's raining outside, so does it make any impact on your learning? आपकी जो मेमोरी है या आप जो पढ़ रहे हैं उसको फॉरगेटिंग, इस पर कोई इम्पैक्ट पड़ रहा है? रेन से इसका कोई मतलब नहीं है। तो इस तरीके से, इस तरीके से यहाँ पे जो दो सिनेरियो हैं, एक्चुअली तो सिनेरियो भी डिफरेंट लग रहे होंगे आपको कि हमने दोनों अलग-अलग केस उठाए हैं, मगर वो एक फ्रेम के अंदर है, तो वहाँ पे क्या होगा, जीरो कोरिलेशनशिप हो जाएगा। अब जीरो वाली बात कम ही होती है क्योंकि या तो correlation पॉजिटिव होता है, नेगेटिव होता है, क्योंकि किसी भी सिचुएशन में दो वेरिएबल एक दूसरे को इम्पैक्ट तो कर ही रहे होते हैं। तो इस तरीके से हमने ये समझा कि ये correlation क्या होता है। अब हम बात करते हैं correlation कोफिशिएंट की, जिसकी वैल्यू मैंने आपको अभी बता दिया था कि ये प्लस वन मैक्सिमम होती है और माइनस वन लोएस्ट होती है।
और इसको स्टैटिस्टिकली कैलकुलेट किया जाता है और जब इसको कैलकुलेशन की जाती है, डिफरेंट इसके मेथड्स हैं, स्पीयरमैन्स रो मेथड, ये सब स्टैटिस्टिक्स में आप पढ़ेंगे। ये अभी हमारे psychology में हम उसको उतना ही लिमिट रख रहे हैं because I was just explaining you कि जो हमारा correlation होता है वो क्या होता है। जो ये वैल्यूज होती हैं इनको correlation कोफिशिएंट कहते हैं और इनको डिफरेंट मेथड से Karl Pearson statistical method, Spearman's rho method, कई मेथड्स हैं जिनके थ्रू एवेलुएट किया जाता है, कैलकुलेट किया जाता है। जैसे भी इसकी वैल्यू आती है, मान लीजिए दो वेरिएबल्स के बीच हमारे पास जो डेटा होता है स्टैट्स में, अगर वहां पे वैल्यू आती है प्लस ज़ीरो पॉइंट नाइन सेवन, तो हमें समझ में आ रहा है कि ये कैसा है, ये है पॉजिटिव correlation. मान लीजिए वैल्यू आती है माइनस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री, तो आपको समझ में आ रहा है कि ये काफ़ी लोएस्ट वैल्यू है, क्योंकि एक तो नेगेटिव भी है और ऊपर से कम भी है। तो साइन से ही हमें पता चल जाता है कि जो वैल्यू है वो, जो रिलेशनशिप है वो पॉजिटिव की तरफ है, नेगेटिव की तरफ है। तो ये हमने समझा कि correlation क्या होता है। I hope ये एक्सप्लेनेशन आपको correlation का समझ में बहुत अच्छे से आ गया होगा। अब हम बढ़ते हैं correlational research की तरफ। जैसा कि मैंने आपसे पहले ही कहा था, मेन पोर्शन तो correlation का ही है, उसके बाद आपको रिसर्च में कुछ खास बचेगा नहीं। तो मैं क्विकली आपकी एनसीईआरटी की बुक लेने वाली हूँ और उससे आपको जल्दी से एक्सप्लेन करने वाली हूँ। आप आधे से ज़्यादा उसमें जो कंटेंट है वो समझ चुके हैं, जब आप उसको देखेंगे तो आपको लगेगा हाँ ये सब तो कुछ हम पढ़ चुके हैं। तो चलिए क्विकली स्टार्ट करते हैं। मेरे पास है आपकी बुक और आपके पास भी आपकी बुक होनी ही चाहिए, नहीं तो स्क्रीन पर आप बुक को देख सकते हैं। In psychological research, we often wish to determine the relationship between two variables for prediction purpose. हम assume करते हैं तो हमें कुछ गेस भी करना होता है कि क्या हो सकता है। For example, you may be interested in knowing whether the amount of study time is related to the student's academic achievement. ये जो दो inverted commas में लिखे हुए हैं ना, यही variables हैं। These, this question is different from the one which experimental method seeks to answer in the sense that here you do not manipulate the amount of study time and examine its im-, impact on achievement. यहाँ पर आप एक्सपेरिमेंटल मेथड की तरह एक वेरिएबल में चेंजेस नहीं करते, बल्कि आप ये देखते हैं कि एक, एक जो वेरिएबल है वो दूसरे पर इम्पैक्ट क्या डाल रहा है। Okay, rather you simply find out the relationship between the two variables to determine whether they are associated or covary or not. The strength and direction of the relationship between the two variables is represented by a number known as correlation coefficient. और ये कैसे निकल कर आता है मैंने आपको बता ही दिया है वीडियो में। And this can range from plus one through minus one, जो मैंने यहाँ पे लिख दिया था। As you can see, the coefficient of correlation is of three type, positive, negative and zero. जो coefficient of correlation होता है या correlation coefficient, वो भी थ्री टाइप का ही होता है और ये correlation भी थ्री टाइप का ही होता है। एक ही बात है, कंफ्यूज मत होइएगा। A positive correlation indicates that the, as the value of one variable increases, जब एक variable की value increase होती है, the value of the other variable will also increase, उसकी भी increase होगी। Similarly, when variable x decreases, दूसरे में भी decrease होगा। मैंने आपको बोला ही था कि जब आप बुक देखेंगे तो आपको लगेगा अब हम सब, सब जानते हैं, बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा।
Suppose it is found that more time the student spend on studying, the higher was their achievement score. मैंने आपको यहाँ पे, यहाँ पे मोटिवेशन वाला जो एग्जाम्पल दिया था वो काफी रिलेटेबल है कि जितना ज्यादा टाइम लगाएंगे उतना अच्छा अचीवमेंट होगा, जितना ज्यादा मोटिवेशन मिलेगा उतना अच्छा अचीवमेंट होगा। तो वो उसी टाइप का एग्जाम्पल है यहाँ पे। This type of association will be indicated by a positive number, and the stronger the association between studying the achievement, the closer the number would be to plus one. जितना स्ट्रॉन्गर uh, इनके बीच रिलेशनशिप होगा उतना ही क्लोज वैल्यू जाती जाएगी। होने को तो 0.5 भी पॉजिटिव ही है, प्लस 0.5 भी तो पॉजिटिव है और प्लस 0.9 भी पॉजिटिव ही है, लेकिन आप समझ सकते हैं कि प्लस 0.5 से ज्यादा स्ट्रॉन्गर होगा जो वैल्यू 0.9 में आएगी। ओके, तो यही ये कहना चाहते हैं। द क्लोजर द नंबर, ये हमने पढ़ लिया। You may find a correlation of plus 0.85 indicating a strong positive association. वो कैसे निकलता है? Again I am not just repeating that. Study time and achievement. On the other hand, a negative correlation tells us that the value of one variable increases, value of other variable decreases. अब इसमें भी एक एग्जाम्पल है। You may hypothesize that as the hours of study time increase, अगर स्टडी टाइम जो है वो इंक्रीज होगा, the numbers of hours spent in other activities will decrease. अगर हम पढ़ाई में टाइम को बढ़ा देंगे तो दूसरी चीजों में हमारा टाइम डिक्रीज हो जाएगा। तो ये इन दो सिचुएशंस के बीच, दो वेरिएबल्स के बीच का रिलेशनशिप हो गया। Here you are expecting a negative correlation ranging between zero and minus, यहाँ जीरो से लेकर माइनस वन तक, जैसे नंबर लाइन होती है ना मैथ्स में, तो वहाँ पे जीरो बीच में ही आता है और नेगेटिव इस तरफ होता है, पॉजिटिव इस तरफ होता है, उसी तरीके से मैंने लिख दिया है। It is also possible that sometimes no correlation may exist between the two variables. इसको हम कहते हैं zero correlation. Generally it is difficult to find zero correlation, but the correlation found may be close to zero. For example minus zero point two और 0.3, काफी क्लोज, बहुत कम हो जाता है तब हम उसको कहते हैं। This indicates that no significant relationship exists between two variable, और दो वेरिएबल के बीच में कोई भी रिलेशनशिप नहीं है। अब एक बात यहाँ पे समझने वाली क्या है कि हमने जो correlational research की बात की थी, हमारा टॉपिक तो हमारे सिलेबस में correlational research का ही था ना, तो वो यही बताता है कि एक्चुअल में आपको correlational research में डिफरेंट स्टैटिस्टिकल मेथड्स लगाकर इस तरह के किसी नंबर्स पर पहुंचना है जिससे आप ये पता करेंगे कि correlation पॉजिटिव है या नहीं है। यही एग्जैक्ट correlational research होती है। ओके, तो आई होप ये टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये क्लास पसंद आई है, ये टॉपिक पसंद आया है और अच्छा लगा है, then please press one like and also subscribe to the channel अगर आपने अभी तक नहीं किया है। This is what I want from you. तो आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए और वीडियोस को शेयर करते रहिए अपने फ्रेंड्स के साथ में। See you super soon in the next video. Till then take care, bye bye.